Good evening. SSC CHSL 2019 के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। 14 अक्टूबर फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो चुका है और उसकी आंसर की लेकर मैं इस वीडियो में आया हूँ। अब आप देख लीजिएगा, इसमें अगर कोई क्वेश्चन नया आया हो तो कमेंट करके बताइएगा, और अगर कोई क्वेश्चन छूट गया हो तो उसे भी कमेंट करके बताइएगा ताकि उसको मैं अगले वीडियो में शामिल कर सकूं। और ये वीडियो जो अपकमिंग एग्जाम्स कैंडिडेट्स हैं उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो इसको ध्यान से समझ लें और इसी पैटर्न पर तैयारी करें। इसी पैटर्न पर जो आपके क्वेश्चंस हैं वो अगले एग्ज़ाम पेपर्स में आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन अगर चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात फिर से दोहराना चाहता हूँ। अगर आपने मेरी बात पिछले वीडियोज़ में जो मैंने कहा था, अगर आपने ध्यान दिया होगा उस पर तो उसका आपको बेनिफिट मिला होगा। और वो ये है कि जीएस के जो क्वेश्चंस हैं वो 2019 से पूछे जा रहे हैं। 2020 के अगर कोई क्वेश्चन पूछा भी गया है तो वो अब मा, मार्च से पहले का है, फरवरी या जनवरी से पूछा गया होगा, इसके बाद नहीं पूछा गया है। क्योंकि जहाँ तक मैं समझता हूँ कि क्वेश्चन पेपर जो है वो मार्च में पहले ही सेट कर लिया गया होगा और वही क्वेश्चन पेपर आपको इसमें दिया जा रहा है। तो पहला क्वेश्चन था, रामनाथ कोविंद भारत के कौन से राष्ट्रपति हैं? तो ये फोर्टीन्थ राष्ट्रपति हैं, चौदहवें राष्ट्रपति हैं। और प्रधानमंत्री के बारे में अगर पूछा जाए तो पंद्रहवें, as a person, as a व्यक्ति जो है पंद्रहवें प्रधानमंत्री हैं। जनवरी 2020 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हैं? मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। अब इस पे एक प्रश्न यह भी बनता है कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो है वो भारत के राष्ट्रपति करते हैं। अगला प्रश्न है, कोलेस्ट्रियल बॉडीज द्वारा इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2019 किसे दिया गया है? ये हैं जोखा अलार्दी, जो कि ओमान की रहने वाली हैं। ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। 2019 में जो पेपर्स हुए थे 9 शिफ्टों में सीएचएसएल के और सीजीएल के जो पेपर्स हुए थे उनमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2020 की बात करें तो 2020 के विनर है मैरी के लुकास रेजनेवेल्ड। मोहिनी अट्टम किस नृत्य नृत्य किस राज्य से संबंधित है? केरल। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो है जो लोक नृत्य हैं और जो शास्त्रीय नृत्य हैं नृत्य हैं इनकी तैयारी कर लीजिए। अब इसी पर क्वेश्चन पूछा जाएगा और देखिए कि आज के फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया मोहिनी अट्टम के बारे में। ऐसे ही आप भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी और इसके बारे में भी जानकारी कर लीजिए।
अगला प्रश्न है, 15 जनवरी 2020 को किस देश के, देखिए जनवरी 2020 का प्रश्न पूछा गया है, 15 जनवरी 2020 को किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दिया है? तो इसका आंसर है रूस के प्रधानमंत्री दिमित्री मेदवेदेव। और इस समय वर्तमान जो प्रधानमंत्री हैं वो मिखाइल मिशुस्टिन और राष्ट्रपति जो हैं वो व्लादिमीर पुतिन हैं। एक प्रश्न है, देखिए सीमाओं से अभी पिछले में पूछा गया था पेपर में, फिर ये पूछा गया है नेपाल बॉर्डर से कौन सा राज्य सीमा साझा नहीं करता है? तो इसका आंसर है असम। महात्मा गांधी ने चंपारण सत्याग्रह कब किया था? ये नील की खेती जो किसानों का शोषण होता था उसके विरुद्ध चंपारण सत्याग्रह किया था महात्मा गांधी ने, तो ये 1917 में किया था। 1938 में हुए कांग्रेसी अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो ये इसका आंसर है सुभाष चंद्र बोस। ये 1938 में जो अधिवेशन हुआ था ये हरिपुरा गुजरात में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे सुभाष चंद्र बोस। अब एक प्रश्न इकोनॉमिक्स से, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद का सूत्र पूछा था, तो किसी भी देश की एक वित्तीय वर्ष की जीएनपी में से मूल्य ह्रास को घटाने पर जो शेष बचता है उसे निवल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। तो सीधा सा फार्मूला हो जाएगा जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास, जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास, ये होगा शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। अब एक प्रश्न था कौन सा, कौन रेसलिंग नहीं करती हैं? तो इसका आंसर है दीपिका पल्लिकल, ये रेसलिंग नहीं करती हैं। क्रिकेट से एक प्रश्न पूछा गया था, जनवरी 2020 में भारत ऑस्ट्रेलिया वनडे सीरीज के अंतिम मैच में मैन ऑफ द मैच किसे बनाया गया था? तो इसका आंसर है रोहित शर्मा। भारत ये मैच जो है 2-1 से जीता था और प्लेयर ऑफ द सीरीज जो है वो विराट कोहली को बनाया गया था। अगला प्रश्न है, महाभियोग द्वारा किसको अपने पद से हटाया जा सकता है? तो उसमें कई ऑप्शन थे, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति। तो इसका आंसर है राष्ट्रपति। देखिए महाअभियोग की जो प्रक्रिया होती है उससे राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज को हटाया जा सकता है। इसके अलावा महाभियोग किसी पर नहीं चलाया जाता। जून 2019 में हुए I F I H hockey series की विनर कौन है? ये भारत रहा है इसका विजेता। इंडेक्स से एक प्रश्न पूछा गया था, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में पहली रैंक किस देश की है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में पहला स्थान जापान का है, दूसरा स्थान सिंगापुर का है और भारत जो है वो चौबीस चौरासीवें स्थान पर है।
सारे जहां से अच्छा गीत के लेखक कौन है? तो ये इसका आंसर है प्रसिद्ध शायर मोहम्मद इकबाल, और ये गीत इन्होंने 1904 में लिखा था, सारे जहां से अच्छा। तो इसके बाद अगला प्रश्न है, ये वायुमंडल से पिछले वीडियो में, पिछले शिफ्टों में भी पूछा गया है, फिर पूछा जा रहा है, वायुमंडल की सबसे बाहरी परत कौन सी है? इसका आंसर है बहिर्मंडल या एक्सोस्फीयर। बिजली का कुचालक कौन है? तो इसमें आंसर है बेकेलाइट। इसी तरह से कांच और प्लास्टिक ये सामग्रियां भी जो है वो विद्युत के कुचालक होती हैं। तो चलिए बाकी और प्रश्नों को भी देख लेते हैं। वो जो प्रधानमंत्री के इस्तीफे वाला प्रश्न था तो उसमें एक ये भी है कि हाल ही में जापान के प्रधानमंत्री शिंजे आबे के द्वारा भी इस्तीफा दिया गया है। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा पूछा गया था, रूस के या जापान के। अगला प्रश्न है BBC sports personality of the year 2019। देखिए सारे प्रश्न जो है 2019 से पूछे जा रहे हैं और 2020 के जो पूछे गए हैं वो जनवरी और फरवरी के हैं। तो प्लीज़ 2019 को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, निश्चित रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा। तो ये जो है इंग्लैंड के क्रिकेटर बेन, बेन स्टोक्स को दिया गया है। शिवालिक पहाड़ियों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसका आंसर है माणक पर्वत। वो कौन सा डिवाइस होता है जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदल देता है? ये प्रश्न कंप्यूटर से था। इसका आंसर है ADC analogue to digital converter, ADC analogue to digital converter. अगला प्रश्न है, हॉकी टूर्नामेंट से पूछा गया था कि महिला हॉकी या पुरुष का था, तो मैं दोनों बता दे रहा हूँ। महिला हॉकी प्रतियोगिता 2019 में विजेता भारत थे और 2018 की पुरुष में जो है विजेता बेल्जियम और उप विजेता नीदरलैंड थे। अगला प्रश्न है, फोटोग्राफी प्रक्रिया में कौन-कौन से रंग उपयोग में लाए जाते हैं? इसका आंसर है लाल, हरा और नीला। ब्लड ग्रुप से एक प्रश्न है, कौन सा ब्लड ग्रुप सभी प्रकार के ब्लड ग्रुप को ग्रहण कर सकता है? इसका आंसर है ए बी पॉजिटिव। विद्युत का सबसे अच्छा चालक जो है वो चांदी होता है, सिल्वर। नेपाल को भूटान से भारत का कौन सा राज्य अलग करता है? इसका आंसर है सिक्किम। तो देखिए बाउंड्रीज से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। तो आप भारत के स्टेट्स की और भारत की जो बाउंड्रीज है उसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और देखिए एक संयुक्त सैन्य अभ्यास मैंने बताया था कि पूछा जाएगा, आ गया प्रश्न। तो ये इसका आंसर है यूएसए और यूएई के बीच में 10 से 19 दिसंबर 2019 में हुआ था और भारत और रूस की तीनों, तीनों सेनाओं के मध्य हुआ था।
भारत मनुष्य वायुमंडल की किस परत में रहता है? इसका आंसर है क्षोभ मंडल। देखिए ये वायुमंडल से हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, आप अच्छे से तैयार करके जाइएगा। अगला प्रश्न है, पीएम मोदी पर आधारित फिल्म के निर्देशक कौन है? तो इसका आंसर है उमंग कुमार, और इसके जो रोल किया है पीएम मोदी का वो है विवेक ओबेराय। तो ये थे जो प्रश्न मिल पाए थे उसके आंसर्स। जो अगर कोई छूटा हो तो प्रश्न कमेंट करके बताइएगा, और इंतज़ार कीजिएगा मेरे नेक्स्ट वीडियो का जो सेकंड शिफ्ट के लिए मैं लेके आ रहा हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि वो वीडियो आपको लगातार मिल सके। Okay, thank you.